आज हम लोग शॉर्टकट मेथड द्वारा एच सी एफ निकालना सीखेंगे। शॉर्टकट मेथड से एच सी एफ बनाने के लिए हमें दो बातों पर ध्यान देना पड़ता है। फर्स्ट ट्रिक है, जब दिए गए नंबर्स में सबसे छोटा नंबर बाकी के नंबर्स को काट देता है, अर्थात उसे पूर्णतः डिवाइड कर देता है, तो वही एच सी एफ होता है। दूसरा, जब दिए गए नंबर्स में सबसे छोटा नंबर बाकी के नंबर्स को नहीं काटता है, उस समय सबसे छोटा नंबर का फैक्टर निकालते हैं और जो बड़ा फैक्टर सभी को काट देता है, अर्थात पूर्णतः डिवाइड कर देता है, वही एच सी एफ होता है। First number, find the H C F of six, eighteen and twenty four. यहाँ सिक्स नंबर सबसे छोटा है और यह सिक्स एटीन तथा ट्वेंटी फोर दोनों को डिवाइड कर देता है, इसलिए यह सिक्स एच सी एफ होगा। यहाँ पर फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें सिक्स आंसर होगा। तो हम देख करके ही सिक्स को टिक कर देंगे, क्योंकि सिक्स सबसे छोटा संख्या है और यह एटीन तथा ट्वेंटी फोर को पूर्णतः डिवाइड कर देता है, अर्थात काट देता है। दूसरा number, find the H C F of twenty four, sixty, forty eight and one hundred eight. इसमें ट्वेंटी फोर सबसे छोटा नंबर है, किंतु यह सिक्सटी को डिवाइड नहीं करता है, इसलिए ट्वेंटी फोर का हम फैक्टर निकालेंगे, अर्थात यह जिसके जिसके पहाड़ा में आता है उसको लिखेंगे। तो यह ट्वेंटी फोर वन से डिवाइड हो जाता है, यह टू के पहाड़ा में आता है, three, four, six, eight, twelve, twenty four सभी के पहाड़ा में आता है, अर्थात यह सब ये सभी नंबरों के द्वारा डिवाइड हो जाता है, इस यह कट जाता है। अब यहाँ हम देखेंगे कि ट्वेंटी फोर से ये बाकी नंबर्स नहीं कटते हैं, बाकी नंबर्स में भाग नहीं लगते हैं, फिर इसको छोड़ देंगे। अब ट्वेल्व लेंगे, ट्वेल्व को देखते हैं कि ट्वेंटी फोर को टू टाइम्स में डिवाइड कर देता है, सिक्सटी को फाइव टाइम्स में काटता है, फोर्टी एट को फोर टाइम्स में डिवाइड करता है और वन हंड्रेड एट को भी नाइन टाइम्स में डिवाइड करता है। इसलिए ट्वेल्व ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर के बाद में सबसे बड़ा फैक्टर है तो यही हाईएस्ट और कॉमन फैक्टर हो जाएगा। तो शॉर्टकट मेथड से इस तरह से हम लोग HIGHEST COMMON FACTOR निकालते हैं। थर्ड नंबर, यहाँ फ्रैक्शन है और इस फ्रैक्शन का हम लोगों को HCF निकालना है। तो जब हम फ्रैक्शन का HCF निकालते हैं तो इसका रूल है कि ऊपर जितना नंबर्स होता है उसका HCF निकालेंगे और नीचे जितना नंबर है उसका LCM निकालेंगे। तो ऊपर seven twenty one forty two है, तो यहाँ देखते हैं कि सेवन ट्वेंटी वन को डिवाइड करता है, फोर्टी टू को भी डिवाइड करता है, इसलिए यह सेवन HCF होगा। ऊपर वाले नंबर्स का HCF seven होगा क्योंकि यह सबसे छोटी संख्या है और सबको डिवाइड करती है। नीचे ट्वेंटी थर्टी सिक्सटी है, इसका LCM निकालना है। तो यहाँ देखते हैं कि सिक्सटी सबसे बड़ी संख्या है और यह संख्या थर्टी और ट्वेंटी से डिवाइड हो जाती है, तो LCM यही यह सिक्सटी जो है ट्वेंटी थर्टी और सिक्सटी का LCM होगा।